तो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग। अभी आप देख रहे हो इलेक्ट्रिक स्कूटर। ये मैंने 2021 में लिया था, पर मैं आज इसकी वीडियो इसलिए बना रहा हूँ ताकि मैं आप लोगों को एक ऐसी बात बता सकूँ कि जो लोग सोचते कि इलेक्ट्रिक स्कूटर ले लो, इलेक्ट्रिक स्कूटर ले लो, आगे फ्यूचर में जाके बहुत काम आएगा। पर मैं आपको सही बता दूँ तो अभी इन सब का फ्यूचर नहीं आया। इलेक्ट्रिक स्कूटर अगर हम सोचते हैं कि हम पचास साठ हज़ार वाला ले लेते हैं तो हमारा पेट्रोल बचेगा, पर ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मतलब पचास साठ हज़ार रुपये भी ऐसा है कि जैसे उन उनको रख कर उन पर आग लगा देना, Waste Of Money है पर अगर हम ऐसा करते हैं। ये मैंने 2021 में लिया था और ये सोच के लिया था कि अपना ज़ोमैटो करूँगा और पूरे पैसे कमाऊँगा, पेट्रोल का ख़र्चा आएगा नहीं और सैलरी पूरी पूरी बचेगी ज़ोमैटो में करूँगा तो। पर ऐसा बिल्कुल भी नहीं हुआ। जैसे ही मैंने ये लिया था उस दिन दो हज़ार दो हज़ार इक्कीस अगस्त के महीने में ये मैंने लिया था। अब जब लेके जब शोरूम से निकला ही था तभी इसमें प्रॉब्लम आने लग गई थी। इसकी जो मेन हेडलाइट थी वो बंद होने लग गई थी। पर जैसे मेरे को सेलमैन ने गाइड करा था, उसने मेरे को बोला था कि सत्तर से पिछहत्तर की माइलेज देगा ये, पर ऐसा भी कुछ नहीं हुआ, चालीस से पैंतालीस की माइलेज देने लग गया। ज़ोमैटो कर रहा था पैसे बचाने के लिए, पर ज़ोमैटो छोड़ के फिर मेरे को नौकरी करनी पड़ी। ये मैंने इंस्टॉलमेंट पे लिया था, ये मेरे को पड़ा था बहत्तर हज़ार रुपये का, और वो भी मैंने फाइनेंस करवाया था, पंद्रह हज़ार रुपये दिया था पहले। सोचा था कोई बात नहीं कर ले लेता हूँ, पेट्रोल बचेगा बहुत, पर ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। इंस्टॉलमेंट पे लिया था, अट्ठाईस सौ दस रुपये की किश्त बनी थी, चौरासी हज़ार पाँच सौ कुछ का मेरे को टोटल पड़ा था। सारा पैसा बर्बाद हो गया, ज़ोमैटो भी मेरा छुट गया, मेरे को जॉब करनी पड़ रही है अब। इतनी बेकार गाड़ी निकली है, बेयरिंग टूट गया, इसका जो मेन हॉर्न है वो भी काम नहीं करते। ये देखिए, मतलब हॉर्न वॉर्न ये तो तभी से ही दिक्कत आने लग गई थी इस गाड़ी में। ये देखिए, ना हॉर्न बजता, ना मेन वाली लाइट जलती, ना पिछले वाली इसकी लाइट जलती। बेयरिंग भी टूट चुका है, जो मेन जहाँ पे डिस्क ब्रेक मैंने आप लोगों को दिखाई वहाँ पे बेयरिंग होता है टायर के, उसमें दोनों दोनों बेयरिंग टूट गए। अब इसको जब लेकर जाता हूँ, एजेंसी भी साल बाद बंद हो गई थी, 2021 में उन्होंने ओपन की थी, 2022 में एजेंसी बंद हो गई थी। अब इसका कहीं भी मैकेनिक नहीं है। अगर मैं इसको कहीं लेकर जाता हूँ कि भैया ये ठीक कर दो बड़ा, तो वो लोग इसको हाथ नहीं लगाते, बोलते इलेक्ट्रिक है, हम हाथ नहीं लगा सकते, कोई और प्रॉब्लम हो गई तो हम कहाँ से करके देंगे, कोई नहीं इसको हाथ लगाता। तो भैया अगर आप लोग सोच रहे हो कि कम पैसों में इलेक्ट्रिक ले लो, पैसा पूरा कर लेंगे फिर ये, पर पैसा पूरा करने से पहले इसकी ऐसी हालत हो जाओ हो जाएगी कि और कर्जे में ही डूब जाएंगे। फ़ायदा नहीं, बिल्कुल रद्दी गाड़ी, कभी मत लेना।